सड़क हादसों में घायल व्यक्तियों के हॉस्पिटल में कैशलेस इलाज की मांग को लेकर सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ अधिवक्ता के सी जैन ने जनहित में एक याचिका दायर की है। इस याचिका पर संज्ञान लेकर सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार से जवाब मांगा है।
सड़क हादसों में घायल व्यक्तियों को समय पर इलाज नहीं मिल पाता है। इसके चलते घायल व्यक्ति की मृत्यु की संभावनाएँ प्रबल हो जाती हैं। इसी को ध्यान में रखते हुए संसद द्वारा मोटर वाहन संशोधन अधिनियम 2019 की धारा एक सौ बासठ में यह नई व्यवस्था की गई है कि सड़क हादसों में घायल व्यक्तियों का अस्पताल में कैशलेस इलाज के लिए केंद्र सरकार योजना बनाएगी, लेकिन केंद्र सरकार द्वारा अभी तक इस संबंध में कोई योजना नहीं बनाई गई है। इसको देखते हुए सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ अधिवक्ता के सी जैन ने अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट में जनहित में याचिका दायर की है। इस पर 25 जनवरी को सुप्रीम कोर्ट के न्यायमूर्ति अभय एस ओका एवं न्यायमूर्ति उज्जवल भुयान की पीठ द्वारा केंद्र सरकार से तीन सप्ताह के अंदर जवाब मांगा है और याचिका के लिए 4 अप्रैल तारीख नियत की गई है।
सड़कों पर बड़ी संख्या में हादसे होते हैं। वर्ष 2022 की रिपोर्ट के अनुसार से लगभग चार लाख साठ हजार सड़क हादसे हुए, जिनमें एक लाख तिरसठ हजार लोगों की मौत हो गई और लगभग साढ़े चार लाख लोग घायल हो गए। ऐसे घायलों के पास पैसा नहीं होता है प्राय कि वो अपना इलाज करा सके और इलाज के अभाव में अनेक बार लोगों की घायल व्यक्तियों की मृत्यु हो जाती है। तो इसको देखते हुए ऐसे सड़क हादसों में घायल व्यक्तियों का CashlessTreatment हो, ये बहुत ज़रूरी है। उनको इंश्योरेंस मनी यदि पाँच साल बाद, छः साल बाद, आठ साल बाद मिलता है तो वो उनका कोई काम का नहीं है। इसी पृष्ठभूमि को लेते हुए सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये याचिका दायर की गई, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई के उपरांत केंद्र सरकार से को तीन सप्ताह का समय देते हुए उनका जवाब मांग लिया है और अब ये सुनवाई चार मार्च को होनी है।
वरिष्ठ अधिवक्ता के सी जैन ने कहा कि जनहित याचिका में उन्होंने मांग की है कि सड़क हादसे में घायल व्यक्ति को पास के किसी भी हॉस्पिटल में कैशलेस इलाज मिले, उसके स्वस्थ होने पर हॉस्पिटल उसके हेल्थ इंश्योरेंस और सरकार से मिलने वाले मुआवजे से इस खर्च को एडजस्ट कर ले।
प्रश्न ये है कि CashlessTreatment होना चाहिए। मोटर व्हीकल एक्ट के 2019 के संशोधन के बाद में CashlessTreatment की व्यवस्था है, लेकिन योजना केंद्र सरकार के द्वारा नहीं बनाई गई। जब 2020 के अंदर ये अधिनियम आया था, संशोधन अधिनियम मोटर व्हीकल एक्ट का, तब केंद्र सरकार के द्वारा ये घोषणा की गई थी कि हम योजना बना रहे हैं। आरटीआई में अप्रैल 2023 में पूछा, अगस्त 2023 में पूछा, तो उन्होंने कहा स्कीम अंडर फाइनलाइजेशन है। ये विलंब बहुत दुखद है। केंद्र सरकार को चाहिए कि जल्दी से जल्दी योजना बनाए और लोगों को इस योजना का लाभ पहुंच सके। लोग इलाज के अभाव में, क्वालिटी ट्रीटमेंट के अभाव में मरे नहीं। तो उम्मीद है कि एक बड़ी राहत मिलेगी सुप्रीम कोर्ट के आदेश से और हम लोग सड़क हादसों में घायल व्यक्तियों का CashlessTreatment करा सकेंगे।
सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय की रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2022 में सड़क हादसों की संख्या चार लाख इक्यासी हजार तीन सौ बारह थी, जिसमें एक लाख अड़सठ हजार चार सौ इक्यानवे व्यक्तियों की मृत्यु हो गई और चार लाख तैंतालीस हजार तीन सौ छियासठ व्यक्ति घायल हो गए। हादसों में होने वाली मृत्यु की संख्या अब तक की सबसे अधिक थी और हाईवे और एक्सप्रेसवे बनने के बाद हादसों की गंभीरता भी उल्लेखनीय है, जहां प्रत्येक सौ सड़क हादसों में तीन सौ पैंसठ व्यक्तियों की मौत हो जाती है, जिसके कारण अधिक ट्रॉमा सेंटर की आवश्यकता है और कैशलेस इलाज भी जरूरी है ताकि धन का अभाव इलाज में रुकावट न बने और घायल व्यक्ति को अच्छे इलाज से बचाया जा सके। SeaNews के लिए अजय बहादुर की रिपोर्ट।
Agra के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल SeaNews के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।